नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग बिहार SSC में अब तक पूछे गए सभी प्रश्नों का सब्जेक्ट वाइज स्टडी कर रहे हैं। इससे आपकी तैयारी को सटीक डायरेक्शन और परीक्षा में बेहतर लाभ मिलेगा। आज हम लोग बिहार SSC में भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान यानी पॉलिटी से पूछा गया सभी प्रश्न देखेंगे। साथ में आप भी आंसर लगाइएगा। सभी प्रश्न अति महत्वपूर्ण है, सभी प्रश्नों को इसी वीडियो में याद भी कर लेना है हमेशा हमेशा के लिए। पॉलिटी से अब तक बिहार SSC में 222 प्रश्न पूछा गया है। इसे तीन पार्ट में सत्तर सत्तर क्वेश्चन का वीडियो अपलोड करेंगे। पार्ट वन और पार्ट टू यानी कि दो वीडियो क्वेश्चन नंबर 140 तक आज ही अपलोड कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, शिक्षा जो मूलतः राज्य का विषय था समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया है, तो ये कब किया गया है? इसका आंसर क्या होगा? तो शिक्षा जो मूलतः राज्य का विषय था ये समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1976 में हुआ था। इससे न कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को कब जोड़ा गया, या तो किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा ही मूल कर्तव्य को 1976 में जोड़ा गया था। और एक प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में ही जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संशोधन का प्रावधान है, तो संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद 368 में है। ठीक है, और किस भाग में है? तो भाग 20 में है। और संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पंचायती राज संशोधन अपने कोष मुख्यतः प्राप्त करते हैं, तो पंचायती राज संस्थान जो है अपना कोष ये प्राप्त करता है सरकारी अनुदानों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। लेकिन अगर पूछे कि स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था, तो वो होगा सी राजगोपालाचारी। तो ध्यान रखना है, भारतीय अगर लगेगा तो सी राजगोपालाचारी होगा, नहीं तो प्रथम गवर्नर जनरल है वो लॉर्ड माउंटबेटन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का संविधान अंगीकृत हुआ या तो और अस्तित्व में आया, यानी कि अंगीकृत कब हुआ और ये लागू कब हुआ, अस्तित्व में आया यानी लागू कब हुआ। तो भारत का संविधान अंगीकृत हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है, और लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। और इसी 26 जनवरी से ना ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है, तो 26 नवंबर को मनाया जाता है। ये 26 नवंबर है ना, 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के संविधान को किसने अंगीकृत किया? तो भारत को संविधान को अंगीकृत किया था संविधान सभा में भारत की जनता के प्रतिनिधियों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान बनाने में संविधान सभा ने समय लिया, तो संविधान बनाने में संविधान सभा को कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल में भी कौन सा मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किया जा सकता है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो जीवन का अधिकार, ये क्या है, राष्ट्रीय आपात के दौरान भी ये निलंबित नहीं किया जाता है। और वो कौन-कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 ये निलंबित नहीं किया जाता है। अनुच्छेद 20 में क्या है कि अपराधों के लिए कब दोषी दिया जा सकता है और कब नहीं, ये अनुच्छेद 20 में है। और अनुच्छेद 21 में क्या है कि किसी व्यक्ति की ज़िंदगी और व्यक्ति व्यक्तिगत स्वतंत्रता को, व्यक्तिगत स्वतंत्रता को क्या है कि स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता है, तो ये अनुच्छेद 21 में है। तो ये दोनों निलंबित नहीं होता है राष्ट्रीय आपात के दौरान ही। और राष्ट्रीय आपात जो है किस अनुच्छेद में है? तीन सौ बावन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकार किस प्रकार निलंबित किए जा सकते हैं? तो मौलिक अधिकार ये निलंबित किया जाता है रा-, यदि राष्ट्रीय आपातकाल के समय राष्ट्रपति इस हेतु आदेश जारी करता है, यानी कि ये तभी ये मौलिक अधिकार निलंबित होता है। और वो भी निलंबित दो अनुच्छेद नहीं होता है, अनुच्छेद 20 और 21, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन लोकसभा को इसकी अवधि के, उम, समाप्त होने से पूर्व भंग कर सकता है? तो लोकसभा को भंग कर सकता है ये प्रधानमंत्री की सलाह पे राष्ट्रपति कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा है आपसे कि राज्यसभा किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? तो राज्यसभा क्या किसी के द्वारा भंग नहीं किया जाता है, ठीक है, क्योंकि राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 है कि राज्य के राज्यपाल अपने कार्यों हेतु उत्तरदायी है, तो इसका आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति के प्रति। राज्य के जो राज्यपाल होता है वो उत्तरदायी होता है राष्ट्रपति के प्रति, ठीक है। इस टाइप के तीन क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे एक क्वेश्चन आ जाएगा कि राज्य का मंत्रिमंडल जो है वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। और एक है जैसे केंद्र का जो मंत्रिमंडल है तो वो किसके, जैसे कि लोकसभा किसके प्रति उत्तरदायी होता है, सॉरी, जैसे कि केंद्र का मंत्रिमंडल है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। तो ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन ऐसे आता है कि जो केंद्र का मंत्रिमंडल है वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन न्यायपालिका का कार्य नहीं है? तो न्यायपालिका का कार्य कौन नहीं है इसमें?
तो न्यायपालिका का कार्य नहीं है ये राज्य एवं केंद्र के मध्य विवाद का निपटारा करना, ये क्या है जो कि न्यायपालिका का कार्य नहीं है, क्योंकि अनुच्छेद दो में, यानी कि संविधान के अनुच्छेद दो में केंद्र तथा राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने के उद्देश्य से अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान है, यानी कि अंतर्राज्यीय परिषद का गठन का प्रावधान है, वही इसका निपटारा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किसे न्यायिक समीक्षा का अधिकार है? तो न्यायिक समीक्षा का अधिकार है उच्च न्यायालयों एवं सर्वोच्च न्यायालय को, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के। इसका आंसर हो गया चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक नागरिक के मौलिक कर्तव्यों में शामिल है, तो मौलिक कर्तव्य में कौन शामिल है? मौलिक कर्तव्य में यानी कि संविधान, राष्ट्रीय ध्वज एवं राष्ट्रीय उद्गीत के प्रति श्रद्धा, तो ये इसका आंसर है एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद के मामले में मामले को को संदर्भित किया जाता है। तो राष्ट्रपति के चुनाव में जो विवाद होता है वो उसका वो कहाँ किया जाता है इसका? तो सर्वोच्च न्यायालय को संदर्भित किया जाता है कि इसको सर्वोच्च न्यायालय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति का पद, तो उपराष्ट्रपति का पद क्या होता है? ये होता है संविधान के द्वारा सृजित किया गया है। उपराष्ट्रपति का पद संविधान के द्वारा सृजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंत्रिमंडल के सदस्य को राष्ट्रपति बर्खास्त कर सकता है, तो कैसे करता है? तो ये प्रधानमंत्री की संस्तुति पर ही ये बर्खास्त कर सकता है राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा की सदस्यता के लिए एक उम्मीदवार की आयु कम नहीं होनी चाहिए, तो किससे कम नहीं होनी चाहिए लोकसभा के लिए? तो ये 25 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए, है ना। और राज्यसभा के लिए किस कितना से कम नहीं होना चाहिए? 30 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना हुआ था 2000 ईस्वी में, ठीक है। और 2000 ईस्वी में तीन राज्य की स्थापना हुआ था, है ना। जैसे कि कौन कौन सा था? छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। तो 2000 में तीन राज्य नया बना था, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। इसे याद कैसे रखना है? देखिए, छप्पर उरा झाड़ के, यानी कि छत्तीसगढ़, उरा से उत्तराखंड और झाड़ यानी झाड़ के यानी झारखंड। तो ये तीन राज्य की स्थापना हुआ था 2000 ईस्वी में। और एक मालूम राज्य का जो स्थापना है ये कई बार एग्जामों में, यानी कि जो 10 साल 15 साल पहले एग्जाम हुआ या तो अभी हो रहा है बीच में हुआ, हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि सिक्किम राज्य की स्थापना कब हुआ, सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया। ये क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर है और हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए इसको याद रखना है। सिक्किम राज्य को पूर्ण राज्य का दर्जा गया था, दिया गया था 1975 ईस्वी में, ठीक है, ये याद रखना है एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो प्रथम आम चुनाव हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पंचायती राज का आरंभ किस वर्ष में हुआ था? तो पंचायती राज का आरंभ हुआ था सबसे पहले उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, ठीक है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। और अच्छा, पंचायती राज सबसे पहले कहाँ पर लागू हुआ था? तो राजस्थान के नागौर जिला में ये लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम आरंभ हुआ था उन्नीस सौ बावन में, ठीक ना। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर एक है ना, दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, ठीक है। अब देखिए, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ। तो उन्नीस सौ बावन में चार इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। मैं चारों को आपको एक साथ ही बताता हूँ तो आपको याद भी रहेगा और कन्फ्यूजन भी नहीं होगा, ठीक है। जैसे लोकसभा का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। राज्यसभा का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ बावन में हुआ था। और एक है राष्ट्रीय विकास परिषद, तो राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। और सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। तो चार क्वेश्चन यहीं पर हो जाता है, ठीक है। क्यों देखिए, जब भी ईस्वी वाला क्वेश्चन कभी भी आपके पास आए तो कोशिश कीजिए कि कोई और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वहाँ पर रिलेट करके याद कर ली एक साथ। तो ईस्वी वाला क्या होता है, याद भी रहता है, कन्फ्यूजन भी नहीं आता है, क्योंकि ईस्वी वाला कई क्वेश्चन आता है। इसलिए कोशिश करना जब भी ईस्वी वाला क्वेश्चन आए तो जितने भी इंपॉर्टेंट है एक या दो, उसको रिलेट कम से कम एक और रिलेट कर दीजिए। तो यहाँ पर कितने हो गए, चार क्वेश्चन हो गए ना। एक तो हो गया लोकसभा का गठन उन्नीस सौ बावन में, राज्यसभा का गठन, और एक है राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था उन्नीस सौ बावन में, और सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ बावन में। तो इस तरह इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में पूछा है कि गरीबी हटाओ का नारा किस भूतपूर्व प्रधानमंत्री ने दिया था? तो गरीबी हटाओ का नारा इंदिरा गांधी ने दिया था, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो पांचवीं पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलिक कर्तव्यों को प्राप्त नहीं है किसी भी तरह की, मतलब मौलिक कर्तव्यों को किसी भी तरह की विधिक स्वीकृति प्राप्त नहीं है, ठीक है। इसका आंसर हो जाता है चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व प्रत्यक्षतः संबंधित है, तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है वो संबंधित है प्रत्यक्षतः प्रस्तावना से, ठीक है। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस भाग में? तो भाग चार में है, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस देश से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संघ के कार्यकारिणी पर संवैधानिक प्रमुख है, तो संघ के कार्यकारिणी पर संवैधानिक प्रमुख होता है राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या राष्ट्रपति एक मंत्री विशेष को हटा सकता है?
तो राष्ट्रपति एक मंत्री विशेष को हटा सकता है केवल जबकि प्रधानमंत्री ऐसी सलाह देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पदभार ग्रहण करता है तो क्या होता है, राज्यसभा का अध्यक्ष का पद खाली अवश्य रहना चाहिए। ठीक है, जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद भार ग्रहण करता है तो राज्यसभा का अध्यक्ष का जो है पद खाली रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है थर्टी, निम्नलिखित में से कौन भारतीय न्यायपालिका का विशिष्ट अभिलक्षण नहीं है? तो भारतीय न्यायपालिका का जो विशिष्ट अभिलक्षण नहीं है ये क्या है, यह सर्वोच्च विधि निर्माती संस्था है, ये नहीं है, क्योंकि जो भारत में सर्वोच्च विधि निर्माती संस्था कौन सा है, तो संसद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त के संदर्भ में संविधान ने, तो वित्त के संदर्भ में संविधान ने बंटवारा वित्त आयोग पर छोड़ दिया है, यानी वित्त के संदर्भ में बंटवारा कौन करता है, वित्त आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा वित्त आयोग किस अनुच्छेद में, तो 280 में है, और राज्य वित्त आयोग का गठन जो है किस अनुच्छेद में, 243 के आई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम सभा का सदस्य सामान्यतः कौन होता है? तो इसका आंसर क्या होगा, ग्राम सभा का सदस्य जो है वो सामान्यतः संबंधित ग्रामों में समस्त मतदाता जो है वो ग्राम सभा का सदस्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में मतदाताओं का पंजीकरण करवाना उत्तरदायी है, तो ये किसका पंजीकरण, जो मतदाताओं का इसका पंजीकरण करवाना किसका उत्तरदायी है, तो ये है निर्वाचन आयोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में सिक्किम एक नया राज्य किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत और कब बना, कब हुआ था ये सिक्किम एक राज्य का दर्जा कब मिला था, तो ये 1975 में, ये याद रखना है, 36वें संविधान संशोधन के तहत 1975 में सिक्किम एक राज्य बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संघ, ये क्या है, भारत का संघ भारत के राज्यों एवं संघ शासित प्रदेशों को शामिल किए हुए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 36, शीर्षक स्वतंत्रता का अधिकार में वर्णित अधिकार सम्मिलित नहीं किया गया है, यानी कि शीर्षक जो स्वतंत्रता का अधिकार है उसमें जो वर्णित अधिकार सम्मिलित नहीं किया गया है, तो क्या विवेक की स्वतंत्रता, देखिए जो मौलिक अधिकार होता है ना उसमें एक स्वतंत्रता का अधिकार है, अनुच्छेद तीन उन्नीस से बाईस तक है, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक है, तो उसमें जो है ये विवेक की स्वतंत्रता को सम्मिलित नहीं किया गया, यानी कि ये जैसे कुछ मामलों में गिरफ्तारी एवं निरोध से बचाव ये सम्मिलित है इसमें, और भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, स्वतंत्रता का अधिकार में ये शामिल है, जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बचाव है, ये भी सही, ये भी सही है, ठीक है, लेकिन ये विवेक की स्वतंत्रता इसमें नहीं है। और मौलिक अधिकार के जो है किस भाग में, तो भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस में, और मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया, अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि एकत्रित होने के नागरिकों के अधिकार पर, एकत्रित होने के नागरिकों के अधिकार पर लागू बुनियादी शर्त यह है कि सभा होनी चाहिए। तो सभा कैसी होनी चाहिए? शांतिपूर्ण और शस्त्र विहीन होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान घोषणा करता है कि जीवन और स्वतंत्रता की रक्षा, तो भारतीय संविधान घोषणा करता है कि जीवन और स्वतंत्रता की रक्षा केवल विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुरूप ही वापस ली जा सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है जहां समान आचार संहिता यानी समान नागरिक संहिता यानी कोवल कॉमन सिविल कोड, तो कॉमन सिविल कोड लागू है तो किस राज्य में? गोवा में है। ठीक है, देखिए ये काफ़ी चर्चा में अभी रहा, ठीक है ना, समान नागरिक संहिता, तो इसको याद रखना है कहाँ है, एकमात्र गोवा में है और किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 44 में है समान नागरिक संहिता, अनुच्छेद 44 में। इसे याद ऐसे रख लीजिए, समान नागरिक संहिता, ठीक है, समान आचार संहिता यानी कि समान अंक वाला है ना, 4 और 4 है ना, समान अंक वाला अनुच्छेद 44 में ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रधानमंत्री के कार्यकाल की अवधि कितनी है? तो प्रधानमंत्री के कार्यकाल की अवधि होती है जब तक प्रधानमंत्री लोकसभा का विश्वास प्राप्त किए रहता है। ठीक है, देखिए 5 वर्ष यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है, लेकिन उस पर ध्यान देना 5 वर्ष इसका निश्चित नहीं है। जब उनका जब उनका जो है लोकसभा का विश्वास मत नहीं प्राप्त रहेगा तो वो हट जाता है। ठीक है, तो इसका जो सही सूटेबल आंसर है कि जब तक प्रधानमंत्री लोकसभा का विश्वास मत प्राप्त किए हुए तब तक प्रधानमंत्री का कार्यकाल अवधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41, क्वेश्चन नंबर 41 में है कि यदि महालेखा परीक्षक त्यागपत्र देना चाहता है तो वह त्यागपत्र संबोधित करता है, तो किसको संबोधित करता है? राष्ट्रपति को। ठीक है, और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 148 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्यतः समस्त महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाते हैं, तो जनरली क्या है, समूह समस्त महत्वपूर्ण निर्णय लिया जाता है, ये कैबिनेट के द्वारा लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धन विधेयक और एक वित्त विधेयक में अंतर क्या है? तो एक धन विधेयक और वित्त विधेयक में अंतर यह है कि वित्त विधेयक को राज्यसभा के द्वारा प्रभावपूर्ण ढंग से अस्वीकृत किया जा सकता है, ठीक है, वित्त विधेयक को, जबकि धन विधेयक को अस्वीकृत नहीं किया जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाता है 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संबंधित है, तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संबंधित है लोक लेखा समिति से, ठीक है। देखिए संसद की तीन प्रमुख समितियां हैं जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि लोक लेखा समिति में कितना सदस्य होता है, इसमें बाईस सदस्य होता है, ठीक है। बाईस सदस्य में और कौन-कौन सदस्य होता है, तो पंद्रह होता है लोकसभा से और सात होता है राज्यसभा के सदस्य होते हैं, ठीक है, लोक लेखा समिति। और एक होता है सार्वजनिक उपक्रम समिति, तो इसमें भी बाईस सदस्य होता है और, और ठीक इसी तरह पंद्रह लोकसभा के सदस्य होते हैं और सात राज्यसभा के सदस्य होते हैं। और एक होता है प्राकलन समिति, तो प्राकलन समिति में केवल लोकसभा के तीस सदस्य होता है, ठीक ना। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि प्राकलन समिति में कितने सदस्य होता है, तो तीस सदस्य होता है और केवल लोकसभा के सदस्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आकस्मिकता निधि को राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है, तो आकस्मिकता निधि को ये संसद स्वीकृति के पूर्व ही ये व्यय कर सकता है राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत किया जा सकता है, तो मुख्य चुनाव आयुक्त को कैसे पदच्युत किया जा सकता है, तो इसका ऑप्शन देखते हैं। और संसद के दोनों सदनों के दो बटा तीन बहुमत से प्रमाणित कदाचार के आधार पर क्या है, मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है, ठीक है। और अभी वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, राजीव कुमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है, तो बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, ठीक है। तीन शब्द था, एक समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये तीनों शब्द को बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान निर्माती परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष थे आचार्य जे बी कृपलानी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलिसिटर जनरल निम्नलिखित में से क्या है, तो सोलिटर सोलिसिटर जनरल जो है ये है कानूनी सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में अपशिष्ट शक्तियां किसमें सन्निहित है, तो अपशिष्ट शक्तियां जो है वो संसद में निहित है, ठीक है। अच्छा, भारत का सर्वोच्च विधायी निकाय कौन होता है, तो संसद होता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित है, तो अनुच्छेद इक्यावन में है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार राज्यों को निर्देश जारी कर सकती है, तो केंद्र सरकार जो है राज्यों को निर्देश जारी करती है, कौन सा, संघ सूची के संदर्भ में भी कर सकता है, राज्य सूची के संदर्भ में भी और समवर्ती सूची के संदर्भ में भी केंद्र सरकार राज्यों को निर्देश जारी कर सकता है। तो इसका आंसर होता है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरेपन, भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन निम्नलिखित में से कौन बुला सकता है? तो ये बुला सकता है राष्ट्रपति, ठीक है। किस अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 108 के तहत बुला सकता है। और जो संयुक्त अधिवेशन है इसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उड़ीसा की पूर्व राजधानी कहाँ थी? तो उड़ीसा की पूर्व राजधानी थी कटक, ठीक है। और वर्तमान में कौन सी राजधानी है? भुवनेश्वर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि उपराष्ट्रपति किस सदन का पदेन सभापति होता है? तो ये होता है राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे संसद किस अनुच्छेद में है? तो संसद है अनुच्छेद उन्यासी में। राज्यसभा किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 80 में है। और लोकसभा किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इक्यासी में है, ठीक है। इसे याद आसानी से कर लेना आपको, ठीक है। एक शब्द याद रखना, सरल, यानी संसद, राज्यसभा, लोकसभा, और अनुच्छेद भी सीरियल से है उन्यासी, अस्सी, इक्यासी, है ना। तो ये तीनों है। संसद का अनुच्छेद उन्यासी में है और राज्यसभा का गठन अस्सी में और लोकसभा का गठन अनुच्छेद इक्यासी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के निम्न राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे, तो नीलम संजीव रेड्डी जो हैं ये निर्विरोध राष्ट्रपति बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य सरकार को सबसे अधिक राजस्व प्रदान करता है, तो राज्य सरकार को सबसे अधिक राजस्व किससे मिलता है? बिक्री कर से, ठीक है। और बिक्री कर एक अप्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान निर्माताओं में निम्न में से कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से लिया गया है? तो अमेरिका के संविधान से न्यायिक समीक्षा ये लिया गया है, मौलिक अधिकार भी लिया गया है, और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की प्रक्रिया अमेरिका से ही लिया गया है। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश है? तो ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद चालीस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में है कि भारत के संविधान में कितनी भाषाओं का मान्यता दिया गया है? तो भारत के संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता दिया गया है और ये बाईस भाषाएं किस अनुसूची में है? तो आठवीं अनुसूची में है। और जो देखिए मूल संविधान में ना चौदह भाषा था, ठीक है, चौदह भाषा था, बाद में आठ भाषाओं को जोड़ा गया। तो ये बाद में जो आठ भाषा जोड़ा गया ना, इससे मालूम क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको जैसे पूछ लिया जाएगा कि सिंधी भाषा को कब जोड़ा गया, मणिपुरी भाषा को कब जोड़ा गया और अपना बिहार का जो जैसे कि मैथिली भाषा को कब जोड़ा गया है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। जैसे कि सिंधी को कब जोड़ा गया, तो सिंधी को उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ा गया है, इसे याद रख लेना, सिंधी सड़सठ, सिंधी सड़सठ, ठीक है। फिर उन्नीस सौ बिरानवे में तीन भाषा को जोड़ा गया था, वो कौन सा था? नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ये उन्नीस सौ बिरानवे में जोड़ा गया था। इसे याद रख लेना, नमक, है ना, यानी कि तीन भाषाएं नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ये उन्नीस सौ बिरानवे में जोड़ा गया था, ठीक है। ये चार भाषा हो गया और चार भाषाओं को दो हज़ार तीन में जोड़ा गया था। कौन कौन था? तो बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? तो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो मुख्य न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु है पैंसठ वर्ष। ठीक है, और वर्तमान में अभी कौन है भारत के मुख्य न्यायाधीश? धनंजय जसवंत चंद्रचूड़ यानी D Y Chandrachud. Next question है कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा दो व्यक्तियों को किसका प्रतिनिधित्व करने हेतु लोकसभा का सदस्य बनने के लिए मनोनीत किया जाता है? तो आंग्ल भारतीय को, है ना, राष्ट्रपति दो आंग्ल भारतीयों को मनोनीत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि राज्यों के गवर्नर संविधान के अंतर्गत किसके प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी है? तो राज्यपाल जो होता है वो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। इसका आंसर हो गया चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस आधार पर आरक्षण प्रदान किया जाता है? तो भारतीय संविधान में जो आरक्षण दिया जाता है वो जाति के आधार पर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोई विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? तो अंतिम निर्णय धन विधेयक है या नहीं है इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty seven, question number sixty seven में पूछा गया है कि प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम आयु कितनी है? तो न्यूनतम आयु है पच्चीस वर्ष है। ठीक है, प्रधानमंत्री को या तो लोकसभा सदस्य के बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना है? तो पच्चीस वर्ष है, और राज्यसभा के होता है बनने के लिए तीस वर्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल होता है, तो राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है। ठीक है, और न्यूनतम आयु बनने के लिए तीस वर्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? तो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? तो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है विधान परिषद, यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा के जो राज्यों का विधानसभा होता है कि निर्वाचित सदस्य भाग लेता है। ठीक है, तो इस तरह पॉलिटी का पार्ट वन वीडियो होता है समाप्त, और आज ही इसका सेकेंड पार्ट यानी क्वेश्चन नंबर इकहत्तर से एक सौ चालीस तक अपलोड कर देंगे। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।